Hi everyone, welcome back to my channel. So इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही प्यारा plazo suit colour करना। और जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने काफ़ी सारी डिटेलिंग्स बनाई हैं इसमें। तो स्टार्ट करते हैं स्किन कलर से, और स्किन कलर के लिए मैंने ले लिया है स्टेडलर का स्किन कलर। आप जिस भी कलर के साथ कंफर्टेबल हो आप उस कलर का यूज़ कर सकते हो, चाहे वो Water Colour हो या Pencil Colour हो। तो स्किन कलर करने के बाद अब मैं इसे थिक ब्रश में थोड़ा सा वाटर ऐड करके इसे स्प्रेड करने के लिए यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि जो स्टेडलर होता है वो वाटर बेस्ड कलर है, तो इसे मिक्स करने के लिए वाटर का यूज़ करना पड़ता है। तो स्किन कलर को अच्छे से करने के बाद इसे हम ड्राई होने देंगे और उसके बाद हम इसमें डार्क स्टोन क्रिएट करने के लिए ब्राउन Pencil Colour का यूज़ करेंगे और कॉटन की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। And then makeup look add करने के लिए मैं यूज़ करूँगी पिंक Pencil Colour का। फोरहेड पे, थोड़े से चिक बोन पे, नोज़ एरिया पे। इसके बाद कॉटन की हेल्प से इसे भी हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे और साथ ही आईज़ और आईब्रोज़ के लिए Black Pencil Colour का यूज़ करेंगी और लिप्स के लिए पिंक कलर का। हेयर कलर के लिए मैंने दो कलर लिया हुआ है, एक है Brown Pencil Colour और एक है Black Pencil Colour. यहाँ पे मैं Water Colour का यूज़ नहीं कर रही हूँ और Water Colour बेस्ड अगर Hair Rendering आपने नहीं देखा है तो मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन करके बताया हुआ है, आप चाहे तो देख सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पे मैं बेस कलर के लिए ब्राउन कलर का यूज़ कर रही थी और उसके बाद ब्लैक कलर से मैं इसे अच्छे से शेडिंग दे रही हूँ। तो चलिए अब बात कर लेते हैं ड्रेस कलर की। और ड्रेस कलर काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस, क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी सारे कलर्स का यूज़ किया है। तो सबसे पहले मैं पिंक कलर की बात कर लेती हूँ। तो पिंक कलर के मैंने दो शेड्स लिए हैं, एक है लाइट और एक है डार्क कलर। और इसके बाद बाकी के कलर्स भी मैं धीरे धीरे ऐड करूँगी। और अगर आप डिटेलिंग में Water Colour से कंफर्टेबल नहीं हो तो डिटेलिंग्स के लिए मैं आपको एडवाइस दूँगी कि आप स्केच या Pencil Colour का यूज़ करो, और अदरवाइज़ आप ज़ीरो नंबर के ब्रश से भी इसे ट्राई कर सकते हो। मैंने सबसे पहले बहुत ही सिंपल डिटेलिंग्स बनाई है ताकि आपको अच्छे से समझ आए कि डिटेलिंग्स बहुत टफ भी नहीं होती है, लेकिन हाँ थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग ज़रूर होती है। और इसमें मैंने सिर्फ कलर के थ्रू डिटेलिंग्स ऐड किया है, इसमें डिज़ाइंस और शेप्स पे मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है। मैंने बस फूल, पत्तियाँ और कुछ आ, मोर बनाए हुए हैं डिज़ाइंस में। और अब मैं येलो कलर का यूज़ कर रही हूँ थोड़े से बॉर्डर पे, कुर्ती के जो स्लीव्स हैं वहाँ पे और दुपट्टे पे और प्लाजो पे भी मैं इसे कलर करने वाली हूँ। तो पिंक के साथ जो येलो का कॉम्बिनेशन होता है वो देखने में काफ़ी प्यारा लगता है। इसके बाद इसी येलो में मैंने हल्का सा वाइट ऐड करके इसे थोड़ा लाइट बनाया और ग्रीन भी मैंने लाइट ही लिया है क्योंकि अभी मैं डार्क ग्रीन से बॉर्डर ऑलरेडी करने वाली हूँ। तो ये एक तरह से मल्टी कलर्ड सूट होने वाला है, आप कह सकते हो, क्योंकि इसमें मैंने काफ़ी सारे कलर्स ऐड कर दिए हैं। और छोटे-छोटे जो डिटेलिंग्स है उस पर आपको फोकस करना है, कहाँ पे आपको क्या ऐड करना है ये आपको ध्यान रखना है। तो मैंने जो छोटी-छोटी डिटेलिंग्स है वो करनी शुरू कर दी है और फ्लावर्स और छोटे-छोटे पत्तियां हैं एंड बहुत सारी मैंने जो डिटेलिंग्स बनाई हुई हैं, सिंपली मैं उसे बस कलर कर रही हूँ। हाँ, ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग ज़रूर है, but you have to be patient. ये बहुत ही अच्छा लगता है और जब आप इसको प्रैक्टिस करोगे तो आप सीख जाओगे करना इसे बहुत ही ईजी तरीके से। गाइस, डिटेलिंग करते टाइम आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि आप जो भी डिज़ाइंस बना रहे हो उसके जो शेप हो वो अच्छे से क्रिएट होने चाहिए। अगर आप Water Colour से नहीं क्रिएट कर पा रहे हो तो आप शुरू शुरू में Pencil Colour या sketch colour का यूज़ कर सकते हो, और जैसे कि मैं भी sketch colour का यूज़ कर रही हूँ कुछ पार्ट्स के लिए। अब मैं यूज़ कर रही हूँ वाइट कलर का और बाकी के जो डिज़ाइंस है कुर्ती में वो वाइट कलर के होने वाले हैं, तो काफ़ी सारा वाइट ऐड करने वाली हूँ मैं डिज़ाइंस में। कुर्ती के स्लीव्स पे मैंने लाइंस क्रिएट कर दी हैं और उसे मैं थोड़ा सा फिल कर रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा और डार्क लगे वाइट जो है और थोड़ा और शाइन करे। तो लाइंस क्रिएट करने के बाद अब हम स्लीव्स के बॉर्डर पे इसे थोड़ा सा ऐड कर रहे हैं और इसके बाद फ्लावर्स में भी थोड़ा सा, और फिर नीचे के जो कुर्ती के डिज़ाइंस हैं वहाँ पे भी मैं वाइट ऐड करूँगी। बहुत सारे वाइट के डिज़ाइंस बनेंगे वहाँ पे भी। तो जहाँ जहाँ भी वाइट मुझे करना है मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं जल्दी से इसे फिनिश करूँ ताकि मैं आपको आगे की चीज़ें बता सकूँ। तो यहाँ नीचे के जो डिज़ाइंस है कुर्ती में वो भी मैंने करने शुरू कर दिए हैं। कुछ फ्लावर्स बने हैं, कुछ डिज़ाइंस है, कुछ लाइन art है, तो वो सारे मैंने वाइट कलर से करने स्टार्ट कर दिए हैं। मैंने जो नीचे जो डिटेलिंग ऐड किया हुआ था, जो काफ़ी सारे फ्लावर्स हैं और काफ़ी सारे बॉर्डर्स भी हैं, वहाँ पे भी मैं वाइट का यूज़ कर रही हूँ और थोड़े-थोड़े बीच में वाइट के स्पार्कल्स की तरह मैं इसे ऐड कर रही हूँ। और साथ ही प्लाज़ो में भी मैं लाइनिंग के लिए वाइट का यूज़ कर रही हूँ और थोड़े से शाइनिंग के लिए भी ये वाइट है।
मैंने ग्रे sketch colour लिया हुआ है फुटवियर के लिए और इसे मैं थोड़ा सा बीच बीच में शाइनिंग के लिए और साथ ही इसे मैं ड्रेस में भी ऐड करूँगी। ड्रेस के नीचे के बॉर्डर्स के लिए मैं इसका यूज़ कर रही हूँ और ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लेसेस हैं जो कि एम्ब्रॉयडरी सूट्स में लगे हुए होते हैं ज़्यादातर। तो इसे मैं ग्रे कलर से कर रही हूँ। तो अभी स्टार्ट करते हैं ड्रेस को शेडिंग देना। तो शेडिंग के लिए मैंने Charcoal Pencil का यूज़ किया है और इसका यूज़ मैं थोड़ा सा कम कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा अमाउंट में इसका यूज़ नहीं करना है, ये बहुत ज़्यादा फैलता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको इसका यूज़ बहुत ही थोड़े से अमाउंट में करना है। और जब आप इसको कॉटन की हेल्प से स्प्रेड करोगे, मिक्स करोगे, तो ये ऑलरेडी बहुत ही डार्क हो जाता है। तो बहुत ही हल्का और बहुत ही कम अमाउंट में इसका यूज़ करें। अगर आप नए हो तो आप Pencil Colour से शेडिंग दे सकते हो, आप Pencil Colour को यूज़ कर सकते हो। अब मैं कॉटन की हेल्प से इसे कर रही हूँ मिक्स ताकि जो फोल्ड्स हैं वो क्रिएट हो ड्रेस में। और जहाँ भी मुझे बहुत ज़्यादा डार्क लगेगा मैं उसे Eraser की हेल्प से इरेज़ करूँगी ताकि जो हाइलाइट्स हैं ड्रेस में वो बने रहें। हाइलाइट्स को हमें दिखाना है, इसलिए Eraser की हेल्प से इसे इरेज़ करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब भी आप इसे शेडिंग के लिए यूज़ करते हो Charcoal Pencil को तो ये ड्रेस पे काफ़ी फैल जाता है, तो बहुत ही ध्यान से यूज़ करना है। अब आउटलाइन और फिनिशिंग के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Black Pencil Colour का। तो गाइज़ ये था मेरे illustration का फाइनल लुक। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। बाय बाय, महादेव।